हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल बी डबल आई सी में और मैं अमित कुमार सोनी हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करता हूं, हार्दिक हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, शेयर करें वीडियो को और पसंद आता है तो लाइक करें। दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज जो है मध्य प्रदेश के वित्त मंत्री जगदीश देवड़ा जी द्वारा बजट प्रस्तुत किया गया है। दोस्तों, वैसे तो बजट में कई सारी बातें हैं, कई सारे मुद्दे हैं, जैसे कि सामाजिक मुद्दा, आर्थिक मुद्दा, अधोसंरचनात्मक मुद्दा इत्यादि इत्यादि। लेकिन हम यहाँ पर इस वीडियो में शिक्षा विभाग से संबंधित पूरी बात करेंगे। विद्यालयीन शिक्षा, विश्वविद्यालयीन शिक्षा और उसके अंतर्गत किए गए प्रावधान, शिक्षकों की नियुक्ति और उनका बजट। तो जो भी महत्वपूर्ण मुद्दे हैं, महत्वपूर्ण बातें हैं, वो इसमें इंक्लूड है। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले हम थोड़ी सी स्टार्टिंग कर लें कि कुल बजट का क्या प्रावधान है। उसके बाद हम विद्यालयीन शिक्षा, विश्वविद्यालयीन शिक्षा और विद्यार्थियों एवं शिक्षकों से संबंधित बात करेंगे और साथ ही उनका एक वीडियो क्लिप भी है जिसमें कि वो ये सब घोषणाएं करते हुए दिखाई दे रहे हैं, तो वो वीडियो भी मैं आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं दोस्तों, पिक्स में जो दिख रहे हैं ये मध्य प्रदेश के वित्त मंत्री जगदीश देवड़ा जी हैं और इनके द्वारा बजट प्रस्तुत किया गया। आइए आगे देखते हैं कि मध्य प्रदेश बजट 2021-22 मध्य प्रदेश का पहला ई बजट आज पेश किया गया। वित्त मंत्री जगदीश देवड़ा ने टैबलेट के जरिए विधानसभा में वित्त वर्ष 2021-22 के लिए कुल दो लाख इकतालीस हजार तीन सौ पचहत्तर करोड़ रुपए का बजट पेश किया। बजट में कोई नया कर नहीं लगाया गया है, साथ ही पुराने कर में बढ़ोतरी भी नहीं हुई है। बजट में राजकोषीय घाटा पचास हजार नौ सौ अड़तीस करोड़ अनुमानित है। तो दोस्तों, ये तो हुआ टोटल बजट, लेकिन अब यहां पर हम शिक्षा के मामले में क्या बजट रखा गया है और क्या-क्या प्रावधान किए गए हैं उसके बारे में ही हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो दोस्तों, शिक्षा विभाग या एजुकेशन डिपार्टमेंट से संबंधित जो वित्त मंत्री ने बातें बताई हैं और जो आगे उनकी प्लानिंग है वो इस प्रकार है कि पहला है CM RISE योजना के तहत 9200 सर्व सुविधा युक्त विद्यालयों की स्थापना होगी। प्रत्येक बसाहट के 15 किलोमीटर के दायरे में एक CM RISE स्कूल होगा। इसके तहत पहले चरण में 350 स्कूलों को बनाया जा रहा है, जिसके लिए इस बजट में 1500, 1500 करोड़ का प्रावधान किया गया है। साल 2021-22 में सरकार 24,200 शिक्षकों की भर्ती करेगी। सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट निकल करके आया दोस्तों, 24,200 शिक्षक। उसके बाद अगला पॉइंट है कि विद्यार्थियों के लिए कक्षा नाइन से ट्वेल्थ तक के लिए परिवहन की व्यवस्था हेतु पायलट प्रोजेक्ट का संचालन किया जाएगा। शिक्षा की गुणवत्ता सुधार हेतु इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी के साथ मिलकर आईआईएम इंदौर जैसे प्रतिष्ठित संस्थानों में शिक्षकों को प्रशिक्षण दिया जा रहा है।
अगला पॉइंट है थर्ड, हजार दो सौ पचास तक किया जाएगा प्रदेश में एमबीबीएस की सीटों को। दोस्तों एमबीबीएस सीटों को बढ़ाने की बात कही गई है। साथ ही नर्सिंग स्कूलों की सीटें भी बढ़ाई जाएंगी। साल 2022 को खेलो इंडिया इवेंट मध्य प्रदेश में होगा, इसके लिए केंद्र सरकार की सहमति प्राप्त हो गई है। भोपाल, इंदौर सहित अन्य शहरों में स्पोर्ट इवेंट्स के लिए फैसिलिटीज बनेंगी। उसके बाद फोर्थ पॉइंट है दोस्तों, जो उन्होंने कहा है प्रावधान करने के लिए कि उच्च शिक्षा को, यहां पर यूनिवर्सिटी लेवल आ गया है दोस्तों, सुलभ और गुणवत्ता युक्त बनाना सरकार की प्राथमिकता है। शासकीय महाविद्यालयों की अधोसंरचना के विकास हेतु आठ सौ नवासी, एट हंड्रेड एट्टी नाइन करोड़ का प्रावधान प्रस्तावित है। उसके बाद दोस्तों आंगनवाड़ी के बारे में इन्होंने बात की है कि इस बार का बजट दो लाख चालीस हजार करोड़ रुपए का होगा। पैंसठ हजार पांच सौ आंगनबाड़ी केंद्रों में पोषक वाटिका की स्थापना हुई है। ज्ञानोदय स्कूलों को सीबीएसई है ना, central board of secondary education से अपग्रेड किया जाएगा, यानी उस स्टैंडर्ड बढ़ाने की बात यहां पर कर रहे हैं। उसके बाद अगला पॉइंट निकल करके आ रहा है कि प्रदेश में 220 सर्व सुविधा युक्त स्कूल बनाए जाएंगे। इसके अलावा आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश की समीक्षा के लिए आत्मनिर्भर पोर्टल बनाया जाएगा। और आगे कहते हैं कि आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश का ताना-बाना चार स्तंभों के आसपास बुना हुआ है। जो स्तंभ दोस्तों सीएम साहब ने बताए थे, मुख्यमंत्री जी ने बताए थे, उनकी यहां पर बात वो कर रहे हैं। चलिए दोस्तों अगला पॉइंट देख लेते हैं कि कोरोना की बात अब वो करते हैं आगे कि उसने किस प्रकार से प्रभाव डाला है, तो हम पर क्या प्रभाव पड़ा है इसकी बात बता रहे हैं अब वो कि हमें खाली खजाना और कोरोना की चुनौती मिली थी, इसके बावजूद हमने प्रदेश के विकास के लिए अनेक कदम उठाए। हमने प्रतिकूल स्थिति के बाद भी हर वर्ग के लिए काम किया। पैंसठ आदिवासी कन्या विद्यालय खुलेंगे। 2021-22 में 1000 भवनों का निर्माण किया जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगला है मेडिकल कॉलेजेस से संबंधित। तो प्रदेश में नौ नए मेडिकल कॉलेज खोले जाएंगे। इंदौर, भोपाल सहित एक अन्य जिले में तीन कैंसर हॉस्पिटल स्थापित किए जाएंगे। अगला जो है वनों से संबंधित है और रोजगार से संबंधित है कि बिगड़े वनों का सुधार किया जाएगा, इससे प्रदेश में लोगों को रोजगार मिलेगा, साथ ही प्रदेश में हरित क्षेत्र भी बढ़ेगा। इसके लिए एक समिति भी बनाई जाएगी। दोस्तों इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें टाइगर स्टेट बनने जा रहा है मध्य प्रदेश और वहां पर वन समितियों के गठन से काफी संख्या में रोजगार दिया जाएगा। चलिए दोस्तों अगला पॉइंट है कि प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत मध्य प्रदेश में 18.18 लाख आवास बनाए जा चुके हैं और 6 लाख आवास निर्माणाधीन है। साल 2021-22 में 4000 पुलिस पदों पर भर्ती की जाएगी।
दोस्तों, ये पुलिस पदों की भर्ती जो बात कर रहे हैं कि जो आगे आने वाला एग्जाम है पुलिस कांस्टेबल का, उसकी यहाँ पर बात की है इन्होंने। तो दोस्तों, ये शिक्षा विभाग और रोजगार से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातें थीं जो कि मैंने उनके पूरे बजट भाषण में से छांटी हुई हैं, निकाली हुई हैं, जो कि सभी जो आगे शिक्षक बनने चाहते हैं उनके लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होंगी। और दोस्तों, चलिए अब देख लेते हैं उनका कि विधानसभा में उन्होंने जो बजट प्रस्तुत किया है, तो वो भी आप एक वीडियो के माध्यम से, क्लिप के माध्यम से देख लें, सुन लें।
अपेक्षित है। साथ ही विद्यार्थियों के सर्वांगीण विकास हेतु कला, संगीत, खेलकूद आदि व्यवस्थाएं उपलब्ध होना चाहिए। विद्यालयों से दूर निवासरत विद्यार्थियों के लिए सुरक्षित परिवहन व्यवस्था भी सुनिश्चित होना चाहिए। इसी अवधारणा से हमारी सरकार CM RISE योजना संचालित करेगी। इस योजना के अंतर्गत इस योजना के अंतर्गत 9200 विद्यालयों को सर्व सुविधा युक्त विद्यालयों के रूप में विकसित करने का लक्ष्य है। प्रत्येक बसाहट के 15 किलोमीटर की परिधि में ऐसा एक विद्यालय उपलब्ध होगा। CM RISE योजना के प्रथम चरण में 350 विद्यालयों का विकास किया जा रहा है, जिसके लिए वर्ष 2021-22 में 1500 करोड़ का प्रावधान प्रस्तावित है। विद्यालयों में शिक्षकों की उपलब्धता सुनिश्चित करने हेतु वर्ष 2021-22 में लगभग 24,200 पदों पर शिक्षकों की नवीन भर्ती की जाएगी। स्ट्रेंथनिंग टीचिंग लर्निंग एवं रिजल्ट्स फॉर स्टेट्स योजना अंतर्गत पूर्व प्राथमिक शिक्षण कक्षाओं का संचालन किया जाएगा। इसके अतिरिक्त योजना में राज्य स्तर पर असेसमेंट सेल की स्थापना, स्कूल नेतृत्व प्रशासनिक सुधार, शैक्षिक प्रबंध एवं स्कूल टू वर्क के कार्यक्रम जो उद्यमशीलता को बढ़ावा देते हैं आरंभ किए जाएंगे। इस योजना के लिए वर्ष 2021-22 में 26 करोड़ का प्रावधान प्रस्तावित है। शिक्षा की गुणवत्ता सुधार हेतु भारत के प्रतिष्ठित संस्थान जैसे भारतीय प्रबंध संस्थान आईआईएम इंदौर तथा भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी गांधीनगर में स्रोत शिक्षकों को प्रशिक्षण दिया जा रहा है। ग्रामीण विद्यालयों का शत प्रतिशत विद्युतीकरण आगामी तीन वर्षों में मिशन मोड में पूर्ण कर लिया जाएगा।
तो दोस्तों, ये बजट प्रस्तुत किया गया जगदीश देवड़ा जी के द्वारा, वित्त मंत्री जी के द्वारा, और जो भी विद्यालयों से संबंधित, स्कूल शिक्षा विभाग से संबंधित, विश्वविद्यालयों से संबंधित और साथ ही उससे जुड़े हुए रोजगार और शिक्षकों की भर्ती से संबंधित जो भी प्रावधान बजट में लाए गए वो इसमें पूरे इंक्लूड किए गए हैं। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, शेयर करें वीडियो को, पसंद आता है तो लाइक करें। धन्यवाद। जय हिंद।